तो पहले मैं आपसे जानना चाहूँगी कि shahrukh khan जो हमारे बॉलीवुड के king khan उनको बोला जाता है, उनकी किस तरह की फिल्में आप देखना ज़्यादा पसंद करते हैं?
जी। जी हाँ।
एक्शन वाली जिसमें बहुत मसाला होता है, रोमांटिक जिसमें रोमांस करते हैं हमारे king khan, और या फिर कहीं ना कहीं ऐसी फिल्में जिससे कोई मैसेज मिलता है, कौन सी फिल्म आप देखना ज़्यादा पसंद करते
जी हाँ। जी, मैं तो देखना चाहूँगा कि shahrukh khan जी जो कि बॉलीवुड के इस समय किंग कहे जाते हैं, उसके बावजूद मैं चाहूँगा कि इतने बड़े स्टार हैं तो वो देश के लिए कुछ ऐसा बनाए, ऐसी पिक्चर में काम करे जिससे देश को सीख मिले। उनकी बीच में आई हुई एक पिक्चर थी चक दे, जिससे जी हाँ, चक दे इंडिया से लड़कियों को एक नई इंस्पिरेशन मिली।
हैं?
ठीक उसी प्रकार से आमिर खान महोदय से उन्होंने एक दंगल पिक्चर लाई जो लड़कियों को अपने घर से इंस्पिरेशन के लिए बहुत अच्छा काम किया। तो फिर बीच में आई रणवीर सिंह की पद्मावत आई और मस्तानी पिक्चर आई, बाजीराव मस्तानी। तो हमारे जो बॉलीवुड के जाने माने एक्टर्स हैं, मैं उनसे आग्रह करूंगा कि हमारे जो इतिहास है जो लुप्त हो चुका है समाज से, उस इतिहास को आने वाली जनरेशन को वो इतिहास पता चल सके, ऐसी इंस्पिरेशन वाली पिक्चर दिखाएं कि हमारे भूतकाल में हमारे किन किन स्वतंत्रता सेनानियों ने, किन किन लोगों ने देश के लिए कितना बलिदान दिया और हमारे देश का नाम रोशन, हमारे देश की सभ्यता संस्कृति पूरे विश्व में पहचानी जाती है।
किया है हमारे।
तो मैं चाहूँगा कि हमारे देश की सभ्यता संस्कृति को और ज़्यादा विश्व के सभी लोग लाइक कर सकें और हमारी सभ्यता संस्कृति से हमारे देश का नाम रोशन हो। तो मेरा बॉलीवुड के सारे बड़े एक्टरों से, चाहे वो आमिर खान हो, shahrukh khan हो, अक्षय कुमार हो, अमिताभ बच्चन हो, सलमान खान जी हो, शाहिद कपूर जी हो या रणवीर सिंह जी हो, ये हमारे नवयुवकों के लिए एक इंस्पिरेशन देते हैं। तो मैं चाहूँगा कि वो हमारी सभ्यता संस्कृति को लेकर और बच्चों को नई तकनीकी और इतिहास के ऊपर पिक्चर दें, ताकि हमारे देश के युवाओं का प्रोत्साहन हो सके और वो अपनी सभ्यता संस्कृति को भली भांति पहचान सके।
अच्छा, कहीं ना कहीं आपने जो बात बोली है बहुत सही बोली है।
जी।
तो एक और बात अब मैं आपसे पूछना चाहूँगी, उनको किंग ऑफ रोमांस भी बोला जाता है।
जी हाँ।
<coughs> तो रोमांटिक फिल्में आपको कौन सी पसंद है उनकी?
जी हाँ, 90 के दशक में उनकी तो भाई देखिए पिक्चर तो उनकी बहुत सी आई है, तो लेकिन मैंने जो देखा है वो DDLJ, कुछ कुछ होता है, दिल तो पागल है, यस बॉस, ऐसी बहुत सी पिक्चर है जो shahrukh khan की बहुत सुंदर थी। उसके गाने आज भी बेहतरीन तरीके से लोग सुनते हैं। तो ऐसी भी पिक्चर आए तो साफ सुथरी इमेज की है। आज की जो पिक्चर आ रही है वो लोगों को सिर्फ कहते हैं ना, ये शब्द कहना नहीं चाहिए, लेकिन लोग आज बॉडी दिखाना ज़्यादा पसंद करते हैं, पिक्चर दिखाना नहीं।
तो मैं चाहूँगा कि अपनी सभ्यता संस्कृति जिसके लिए हम विदेशों में जाने जाते हैं, अपनी सभ्यता माना कि आप ये आज की लड़कियां कहेंगी कि आप अपनी सोच में परिवर्तन लाइए, नहीं, हमारी सभ्यता संस्कृति पर्दे में रहने पर थी और पर्दे में जो चीज़ ज़्यादा रहती है लोग उसे ज़्यादा देखना पसंद करते हैं। तो हमारे कहने का अर्थ है,
कहीं ना कहीं shahrukh khan ने ये चीज़ मेंटेन करके रखी है अब तक।
जी हाँ, जी हाँ, मैं चाहूँगा हमारे लगभग, चाहे वो सलमान खान साहब हों, आमिर साहब हों, रणवीर सिंह जी हों, अमिताभ बच्चन साहब हों, shahrukh khan जी हों, इन सभी लोगों ने, अक्षय कुमार साहब हों, इन सभी लोगों ने पूरे हद तक मर्यादा में रहकर अपनी पिक्चरों का निर्माण किया। तो बॉलीवुड अगर दे रहे हैं तो आप अपने देश को, अपने युवाओं को ऐसी चीज दीजिए जो दिखाने की जरूरत ना हो,
करेक्ट।
खुद ब खुद आप दिखें, ऐसा काम करें।
अच्छा, shahrukh khan की हाल ही में जीरो फिल्म आई थी, देखी आपने?
जी हाँ, अभी नहीं देखी है लेकिन देखने की तैयारी में है, आने वाले रविवार को देखेंगे।
Okay okay.
जी
अच्छा, shahrukh khan की एक और फिल्म आने वाली है, saare jahaan se accha, जिसमें वो एक जो हमारे इंडिया के पहले astronot थे जो स्पेस पे गए थे, उनकी बायोग्राफी कर रहे हैं राकेश शर्मा की।
जी जी,
तो ये इस फिल्म के बाद जाने के बाद आप कितने एक्साइटेड हैं फिल्म को देखने मतलब?
राकेश शर्मा जी, नहीं बेहतरीन। अगर राकेश शर्मा जी के ऊपर पिक्चर बन रही है और shahrukh khan साहब कर रहे हैं तो बेहतरीन होगी, आने वाले समय में बहुत बेहतर होगी।
shahrukh khan अच्छा, एज अ फैन या फिर एज अ ऑडियंस क्या मैसेज देना चाहेंगे आप shahrukh khan को अपने तरफ से?
सर को मैं कोई मैसेज नहीं देना चाहता क्योंकि सर खुद एक लोगों के लिए मैसेज हैं, लेकिन मैं कहूँगा कि हमारे देश का नाम रोशन हो, ऐसा काम करें, बहुत बेहतरीन रहेगा।
Thank you so much, thank you, बहुत अच्छा लगा आपसे बात।
Thank you.